हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2022 की Love Tarot Reading। एंड देखिए, इस रीडिंग में मेरे पास खास हार्ट कन्फेशंस के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके पार्टनर आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मन ही मन वो आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं। And before I start the reading, wish you all a very very happy Valentine's Day. I wish all the happiness, all the joy for your relationship. And दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं फरवरी 2022 की Love Tarot Reading। तो चलिए जी स्कॉर्पियोज, आप लोगों के लिए देखें कि फरवरी 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये Valentine Special है, तो इस रीडिंग में हमारे पास तीन पाइल्स की जगह पे फोर पाइल्स हैं। एंड फर्स्ट पाइल में हम देखेंगे कि आपकी क्या एनर्जीज फरवरी मंथ में रहेंगी। सेकेंड पाइल में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज होंगी। थर्ड पाइल में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। एंड फोर्थ पाइल को जैसे कि आप सब लोग ही रीड कर पा रहे होंगे, हार्ट कन्फेशंस लिखा हुआ है। और इस पाइल में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की सीक्रेट क्या इंटेंशंस हैं, क्या फीलिंग्स हैं आपके लिए, क्या वो आपको कहना चाहते हैं मन ही मन और नहीं कहते हैं। एंड स्कॉर्पियोज, इस वीडियो में हम देखेंगे कि फरवरी मंथ में आपकी क्या एनर्जीज रहेंगी। तो देखिए, आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है हाई प्रीस्टेस रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि एक मिस्टीरियस सी एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं खुद के लिए, पार्टनर के लिए या फिर इस रिलेशनशिप के लिए, जहाँ पे you know अगेन मैं कहूँगी कि आप चीज़ों को लेकर श्योर नहीं हो पा रहे हैं। कुछ स्कॉर्पियोज को ऐसा लग सकता है कि आपके पार्टनर कुछ तो आपसे छुपा रहे हैं, कहीं एक क्लैरिटी उनकी तरफ से आप नहीं महसूस कर रहे हैं। और कुछ स्कॉर्पियोज के लिए हो सकता है कि आप ही अपने पार्टनर को पूरी तरीके से अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को नहीं शेयर कर रहे हैं, या फिर मैं कह सकती हूँ कि कोई चीज़ आप अपने पार्टनर से छुपा रहे हैं और आप बहुत एक्टिवली चीज़ों में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। आप एक बैक स्टेप लेते हुए मुझे दिख रहे हैं। आप चीज़ों से, रिलेशनशिप से या फिर किसी भी चीज़ से किसी भी लेवल पे विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए, यहाँ पे क्लोज्ड गेट का कार्ड कहता है कि आपके और आपके partner के बीच में जो भी एक गेट है या जो भी एनर्जीज़ है वो भी कहीं किसी लेवल पे ब्लॉक रहती हुई दिख रही हैं या फिर आप ऐसा महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कुछ Scorpios के लिए हो सकता है कि ये गेट आपके partner की तरफ से बंद हो रहा है, कुछ Scorpios के लिए हो सकता है कि ये गेट आप बंद कर रहे हैं। तो देखिए नटशेल में या तो एक रिजेक्शन आप दे रहे हैं किसी चीज़ को लेकर या फिर you know एक रिजेक्शन आप महसूस कर रहे हैं और मन ही मन एक अकेलापन भी किसी लेवल पे आप फरवरी स्टार्टिंग में या फिर कुछ टाइम से महसूस करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि you know एक कनेक्शन कहीं ख़त्म हो गया है। और देखिए कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि ऐसा हो रहा है, कुछ लोग महसूस कर रहे हैं या फिर कुछ लोग ऐसा करना चाह रहे हैं। देखिए जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। और देखिए कहीं मिड फरवरी के लिए यहाँ पे फ्री विल का कार्ड कहता है कि आपको ऐसा लग सकता है कि भाई डेस्टिनी आप लोगों को साथ में लेकर आई है, लेकिन इसके बाद चीज़ों को आप कैसे डील करते हैं वो काफ़ी हद तक आपके ऊपर डिपेंड करता है। और फ्री विल को अगर हम समझें तो कहीं यही मतलब भी फ्री विल का होता है कि जो भी हमारी लाइफ में हो रहा है, अच्छा बुरा, उसको हम कैसे डील करते हैं, वो फ्री विल हमारे पास होती है। फॉर एग्जांपल किसी इंसान के साथ कुछ मसला, कुछ इशू हुआ तो ये तो डेस्टिनी है, लेकिन उस मसले, उस इशू को लेकर उनका क्या रिएक्शन रहता है, क्या रिस्पॉन्स रहता है, वो इस चीज़ को पॉजिटिवली डील करते हैं, नेगेटिवली डील करते हैं, ये फ्री विल उनके पास है और इसी के बेसिस पे फर्दर भी कर्मा बनता है। तो देखिए इस चीज़ की रियलाइजेशन किसी लेवल पे आपको होती हुई दिख रही है और शायद इसीलिए यहाँ पे द फूल का कार्ड कहता है कि एक केयर फ्री एनर्जीज में आप आना चाह रहे हैं, आ रहे हैं। आपको लिटरली ऐसे लग सकता है कि भाई जो पास्ट में हुआ उसे छोड़ो, फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोचने का कोई फ़ायदा नहीं है, प्रेजेंट मोमेंट को एंजॉय करो। कहीं you know एक नई बिगनिंग करना आप चाह रहे हैं, फन मज़ा मस्ती भी किसी लेवल पे आप करना चाह रहे हैं और एक कैलकुलेटेड रिस्क भी अगेन मैं कहूँगी आप लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं। लेकिन देखिए फूल कहीं इमेच्योर एनर्जीज़ की बात करता है एंड पेज ऑफ कप्स भी कहीं इमेच्योर एनर्जीज़ की बात करता है। तो मिड फरवरी से लेकर एंड फरवरी तक थोड़ा सा ख्याल रखें Scorpios कि आप चीज़ों को बहुत इमेच्योरिटी के साथ ना डील करें। देखिए इनोसेंटली डील करना या फिर एक चाइल्डिश बिहेवियर रखना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन अगेन इन द प्रोसेस जब हम इमेच्योर हो जाते हैं तब कहीं हम अपनी ही लाइफ में इश्यूज और मसले लेकर आते हैं और इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड देखिए एंड फरवरी के लिए यहाँ पे प्रॉमिस का कार्ड है और फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे प्रॉमिस का मतलब सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ Scorpios के लिए हो सकता है कि आप खुद से कोई प्रॉमिस कर रहे हैं इस रिलेशनशिप को लेकर, इस लव लाइफ को लेकर।
अगेन देखिए एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊं तो हो सकता है कि अगर आपने कुछ गलत अपने पार्टनर को बोला तो आप अपने आप को बोल सकते हैं कि आप कभी भी आप ऐसे अपने पार्टनर से नहीं बात करेंगे, या फिर आपने ओवर किसी चीज़ को लेकर अपने पार्टनर्स के साथ किया और उनकी तरफ से आपको पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला तो इधर भी आप अपने आप को प्रॉमिस कर सकते हैं कि भाई अब you know ज़रूरत से ज़्यादा आप नहीं करेंगे जिससे कि आप हर्ट हों। तो ये देखिए दो एग्जांपल्स मेरे माइंड में आए, मैंने कहा, लेकिन डिफरेंट सबके लिए प्रॉमिसेस हो सकते हैं Scorpio's जो आप अपने साथ कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके पार्टनर आपसे कोई प्रॉमिस कर रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आप दोनों ने ही एक दूसरे से कोई प्रॉमिस किया, उसके बारे में ही आप ज़्यादा सोच रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी आप ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए पेजेस कहीं मैसेजेस की भी बात करते हैं, फ़ोन कॉल की भी बात करते हैं, इनविटेशन की भी बात करते हैं। तो या तो आप अपने पार्टनर को किसी चीज़ के लिए इनवाइट करना चाह रहे हैं, मैसेज करना चाह रहे हैं, उनसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, या फिर उनकी तरफ से किसी मैसेज, किसी फ़ोन कॉल, किसी तरीके के कनेक्शन का आप वेट कर रहे हैं। तो ये था Scorpio's फरवरी मंथ के लिए आप लोगों की रीडिंग। एंड Scorpio's इस वीडियो में हम देखेंगे कि फरवरी मंथ में आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज रहेंगी। तो देखिए आपके पार्टनर के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड दिख रहा है चांस, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर फरवरी स्टार्टिंग में आपके पार्टनर को मन ही मन ऐसा लग सकता है कि भाई इस रिलेशनशिप में अगर वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं तो उनको किसी तरीके का, किसी किस्म का रिस्क लेना पड़ेगा, चांस लेना पड़ेगा। इतना सेफ नहीं है आगे इस रिलेशनशिप में बढ़ना, किसी तरीके का डिस्कम्फर्ट रह सकता है और कहीं इसी वजह से या अदरवाइज़ भी वो चांस नहीं लेना चाह रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। और देखिए यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड कहीं पॉज लेने की बात करता है, रुकने की बात करता है। तो फिर से मैं कहूँगी कि आपके पार्टनर कहीं थोड़ा सा पॉज लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड कहीं मूवमेंट शिफ्ट की भी बात करता है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये कार्ड रिवर्स है तो इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले भी आपके पार्टनर के लिए कुछ टाइम से या फरवरी स्टार्टिंग में या फरवरी मंथ में रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ Scorpio's के पार्टनर के लिए हो सकता है कि ट्रैवल से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं, उनके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, पोस्टपोन हो रहे हैं। कुछ Scorpio's के पार्टनर के लिए हो सकता है कि वो किसी चीज़ से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, नहीं मूव ऑन कर पा रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि एक स्टक एनर्जीज़ में अपने आप को महसूस कर रहे हैं। इनफैक्ट देखिए उनके लिए मिड फरवरी तक ही स्टक एनर्जीज़ रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि यहाँ पे मिड ऑफ फरवरी के लिए टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड भी अगेन स्टक एनर्जीज़ की बात करता है। और देखिए डीपर लेवल के लिए ट्रायंगल का कार्ड कहता है कि किसी तीसरे इंसान की वजह से भी इस रिलेशनशिप में कुछ इश्यूज हो सकते हैं या फिर आपके पार्टनर कहीं अच्छा नहीं फील कर रहे हैं, आपके पार्टनर कहीं परेशान हो रहे हैं। और देखिए तीसरा इंसान सबके लिए डिफ़र कर सकता है, क्योंकि फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है। कुछ स्कॉर्पियोज के पार्टनर के लिए हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई लव्ड वन है जिससे आप ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं और कहीं आपके पार्टनर को ये नहीं अच्छा लग रहा। और कुछ स्कॉर्पियोज के पार्टनर के लिए हो सकता है कि उन्हीं की लाइफ में कोई लव्ड वन है जिसके ऊपर वो ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और उसकी वजह से इस रिलेशनशिप में कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हो रहे हैं। कुछ स्कॉर्पियोज के लिए हो सकता है कि आप अपने पार्टनर के अलावा किसी और से ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, किसी और से ज़्यादा बात कर रहे हैं, ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं, अट्रैक्ट हो रहे हैं। और कुछ स्कॉर्पियोज के पार्टनर की ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं। तो देखिए फिर से सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है, किसी तीसरे इंसान की वजह से कुछ इश्यूज रह सकते हैं। और देखिए शायद इसीलिए या अदरवाइज भी टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि अगेन आपके पार्टनर स्टक महसूस कर रहे हैं और हो सकता है कि बहुत टाइम से बहुत सारी चीज़ों को वो देख के अनदेखा कर रहे थे, सुन के अनसुना कर रहे थे, उनको कोई डिसीजन चॉइस लेनी थी, नहीं ले रहे थे, कहीं एक इन एक्शन वाली एनर्जीज में थे। और कहीं मिड फरवरी में उनको ऐसा लग सकता है कि बस बहुत हो गया, अब फाइनली उनको डिसीजन लेना चाहिए, फाइनली जो भी वो चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड उनको एक्शन इनिशिएटिव्स लेने चाहिए। लेकिन देखिए बहुत कोई एक कॉन्क्रीट एक्शन इनिशिएटिव्स वो लेते हुए नहीं दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड इमोशनली लो फील करने की बात करता है, मूड स्विंग्स की बात करता है। और अगेन ऐसा ही आपके पार्टनर कहीं फरवरी मंथ में या एंड फरवरी में महसूस करते हुए दिख रहे हैं। हालांकि देखिए लेडीज़ नाइट का कार्ड कहता है कि वो अपने आप को ज़्यादा लोगों के साथ इन्वॉल्व कर रहे हैं, ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, फ़न मज़ा मस्ती करना चाह रहे हैं, अपने माइंड को, अपनी एनर्जीज़ को डिविएट करना चाह रहे हैं। लेकिन जितना भी वो सोशलाइज कर रहे हैं, जितना भी वो फ़न मज़ा मस्ती कर रहे हैं, सरफेस लेवल के लिए क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि अगेन इमोशनली लो फील कर रहे हैं, कहीं you know mood swings हो रहे हैं, कहीं बहुत ग्रेट चीज़ों को लेकर महसूस करते हुए नहीं दिख रहे हैं। तो ये था स्कॉर्पियोज आपके पार्टनर की energies for February month. And Scorpios अब देखते हैं कि फाइनली फरवरी मंथ में इस रिलेशनशिप में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नो लव here. और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर स्पेसिफिकली फरवरी स्टार्टिंग में हो सकता है कि आप लोगों के बीच में बहुत इंटरैक्शन नहीं हो रहा है, बहुत बातचीत नहीं हो रही है, या फिर अगर बातचीत हो रही है तो इमोशंस, फीलिंग्स, कहीं सेंटिमेंट्स मिसिंग हैं, या फिर देखिए लिटरली अगर हम देखें तो आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि भाई अब आपके पार्टनर आपको उतना प्यार नहीं करते हैं, और देखिए फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है, लेकिन broadly speaking no love here का कार्ड कहता है कि कहीं लव, प्यार, मोहब्बत, इमोशन, सेंटिमेंट्स किसी लेवल पे मिसिंग हैं। और देखिए स्कॉर्पियोज, आपकी एनर्जीज में हमने हाई प्रीस्टेस रिवर्स के कार्ड में देखा था, या तो आप बहुत मिस्टीरियसली बिहेव कर रहे हैं या फिर ऐसी ही एनर्जीज आप अपने partner की तरफ से महसूस कर रहे हैं। और आपके partner के लिए व्हील ऑफ फॉर्चून रिवर्स के कार्ड में हमने देखा था कि कहीं वो रुके हुए हैं, पॉज लिया हुआ है, एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और देखिए जाहिर सी बात है, जब आप दोनों की ऐसी एनर्जीज़ हैं तो रिलेशनशिप में थोड़ा सा किसी लेवल पे लव तो मिसिंग रहेगा ही रहेगा। और शायद इसीलिए या अदरवाइज़ भी यहाँ पे द मून रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक कन्फ्यूजन सी रह सकती है जहाँ पे चीज़ें क्लियर नहीं हैं, और इसी को ही लेकर एक फियर, एक इनसिक्योरिटी भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। फिर से देखिए हो सकता है कि आपको समझ ही नहीं आ रहा कि आगे क्या होगा, क्या करना चाहिए, कैसे चीज़ों को डील करना चाहिए। लेकिन देखिए मिड फरवरी के लिए यहाँ पे विंड्स ऑफ चेंज का कार्ड कहीं किसी लेवल पे कुछ चेंजेस की बात करता है। और देखिए इस कार्ड के हिसाब से कहीं ये चेंजेस एक इम्प्रूवमेंट ही लाते हुए दिख रहे हैं। क्लियरली इस कार्ड में लिखा हुआ है improvement breezes into your love situation. तो फिर से मैं कहूँगी कि जो भी चेंजेस आ रहे हैं उनकी वजह से चीज़ें किसी लेवल पे इम्प्रूव कर रही हैं, लेकिन फिर भी स्कॉर्पियोज आप या फिर आपके partner उन चेंजेस को नहीं देख पा रहे हैं, या फिर कुछ और you know आप दोनों की लाइफ में या फिर आप दोनों में से किसी एक की लाइफ में हो रहा है जिसको लेकर बहुत एक फ़िक्र, बहुत एक चिंता इस रिलेशनशिप में रह रही है। और देखिए ये जो चिंता है ये ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स की वजह से रहती हुई दिख रही है। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी स्कॉर्पियोज, अगर ऐसी एनर्जीज आपकी हैं तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। और देखिए अगर आपके partner की हैं तो उन्हें ज़रूर इन नेगेटिव थॉट्स को ओवरकम करना है। और देखिए ज़्यादा आपके partner की दिख रही हैं क्योंकि आपके लिए मिड फरवरी के लिए द फूल का कार्ड था। और देखिए द फूल कहीं केयर फ्री एनर्जीज़ की बात करता है, कहीं you know बिंदास होके चीज़ों को डील करने की बात करता है। तो देखिए ये कार्ड कहीं बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करता है। अगेन तो आपकी तो ये नाइन ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज नहीं दिख रही हैं। आपके partner के लिए यहाँ पर queen of cups reverse and two of swords reverse के कार्ड्स थे, तो आपके partner के लिए ज़्यादा दिख रहा है। और अगर आप लोगों की बात हो रही है तो आप ज़रूर उनकी काउंसलिंग करें, उनसे अच्छे से बात करें, उनको हेल्प करें कि वो इन एनर्जीज़ में से अपने आप को बाहर निकालें।
और देखिए एंड फरवरी के लिए यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड भी कहीं मूवमेंट शिफ्ट से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसलों की बात करता है और ये भी सबके लिए डिफर कर सकता है। अगेन देखिए कुछ Scorpios या फिर उनके partner के लिए हो सकता है कि ट्रैवल करना चाह रहे हैं और कहीं उसी से ही रिलेटेड मसले हैं, ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, पोस्टपोन हो रहे हैं। नहीं तो देखिए आप लोग इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। अगेन इससे रिलेटेड कुछ मसले, कुछ इश्यूज हैं। और कुछ Scorpios, देखिए मैं फिर से कह रही हूँ, कुछ Scorpios या फिर उनके partner के लिए हो सकता है कि वो इस रिलेशनशिप से ही मूव ऑन करना चाह रहे हैं, एक डिस्टेंस क्रिएट करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं कर पा रहे हैं। और इसी वजह से देखिए एक स्टक सी एनर्जीज एंड ऑफ फरवरी में रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए नीचे प्रोटेक्शन का कार्ड कहता है the universe is keeping your love connection safe. तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि यूनिवर्स की तरफ से मैसेज है कि जो भी इश्यूज, जो भी मसले हो रहे हैं, कहीं ये लव कनेक्शन सेफ है, ये रिलेशनशिप सेफ है, इस रिलेशनशिप में बियॉन्ड द पॉइंट कुछ इश्यूज नहीं हो रहे हैं या फिर ये रिलेशनशिप ख़त्म नहीं हो रहा है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है, कहीं डीपर लेवल पे कैसे इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करें, कैसे इस रिलेशनशिप को सेव करें, इस पे आप फोकस कर रहे हैं। तो ये थी Scorpios आप लोगों के लिए फरवरी 2020 की एनर्जीज। एंड Scorpios, इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपके partner की सीक्रेट क्या इंटेंशंस हैं, क्या फीलिंग्स हैं आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फॉरगिव माय मिस्टेक्स, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि पीछे कुछ तो उनसे गलती हुई है और उस गलती का एहसास उनको है। कुछ Scorpios के लिए हो सकता है कि उनके partner ने आपसे कन्फेस किया हो, कुछ के लिए हो सकता है कि उन्होंने आपको कभी भी जाहिर ना होने दिया हो, लेकिन अगेन उस गलती का एहसास उनको है। और यहाँ पे देखिए सब Scorpios के partner के लिए डिफरेंट मिस्टेक्स हो सकती हैं, कुछ के लिए बड़ी हो सकती हैं, कुछ के लिए छोटी हो सकती हैं, और उसी मिस्टेक को लेकर मन ही मन वो आपसे माफ़ी मांगना चाह रहे हैं, कहीं मन ही मन अगेन मैं कहूँगी आपसे अपोलोजाइज़ करना चाह रहे हैं, और उनको बहुत फील होता है कि भाई अगेन उनसे गलती हुई है। लेकिन देखिए इसके बावजूद भी कहीं मेबी का कार्ड कहता है बहुत श्योर फ्यूचर को लेकर वो नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर उनके मन में डाउट है, या फिर से मैं कहूँगी कि थोड़ा सा एक अनसर्टेनिटी उनके मन में इस रिलेशनशिप के लिए, आपके लिए फ्यूचर को लेकर रहती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए आपके साथ ट्रैवल करना चाहते हैं, आपके साथ फ़न मज़ा मस्ती करना चाहते हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, आपके साथ टुगेदरनेस वो चाहते हैं। तो ये था Scorpios आपके लिए फरवरी 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।